बिस्मिल्लाइ रराभ्मर गेम स्सल्ट्स वेलिकम दुबाई विद मुसम्मित वालेकम स्सुर्ट्स करेंगे वह तेकनीक्स यूस टिकनीग को आज हम डिसकस करेंगे वह तेकनीक है spectrophotometry देखे स्टोएंट, spectrophotometry is the combination of three words spectrophotometry देखे स्टोएंट, जो word spectro है, यह spectrum से है, और आपको पता है light को जब prism में से pass किया जाता है तो वो light अपने particular seven colors के अंदर supplit हो जाती है, जिसको हम spectrum का नाम देते हैं, और इसी तरह से word है photo, photo light को कहते हैं और मिट्री जो वर्ड है उसका मतलब होता है मेजर्मेंट अब स्पेक्ट्रो फोटो मिट्री जो टेक्नीक है उसको किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं देखेस्टोंट इस बेसिकली टेक्नीक बीच तू दिटेर्मिन देण।प्षाइन अफ दिफ्रिंट वेवलेंचंव लेस अफ लीट्ष емीकल कमपाउंड आर फोट्सिंथेटेक फिएग्मेंट देखेस्टोंग कोई पर्टीकूलर केमिकल कमपाउंड या प्पिर फोट्सिंथेटिग्ञंट फोट्सिंथेटिक जो के plant उसके अंदर मुझूद होते हैं जो light को absorb करते हैं और plants में photosynthesis में help कर रहे होते हैं वो photosynthetic pigment या कोई भी chemical कितनी wavelength of light को absorb करता है उसको हम spectrophotometry के जरीए क्या कर सकते हैं मेजर कर सकते हैं तो देखे स्वेंट उसके लिए device इस्तमाल होती है जिस device को हम कहते हैं स्पेक्ट्रो फोटो मीटर अब यह जो स्पेक्ट्रो फोटो मीटर है यह हमें absorption spectrum के मतलग बताता है यह absorption spectrum जो है वो क्या है this is basically amount of light absorbed at each wavelength चीके जी कोई भी amount of light जो कोई भी wavelength जो absorb होती है तो वो जो wavelength absorb होती है उसकी जो amount of light है उसको जब हम plot कर देते हैं एक graph के अंदर तो उससे जो अब के पास spectrum हासिल हो जाएगा उस spectrum को हम कहते हैं absorption spectrum तो देखें students जो spectrophotometry है वो किस purpose के लिए इस्तमाल होती है उसकी क्या usefulness है अगर आप उसकी usefulness को देखें तो this spectrophotometry is used to determine wavelengths of light take part in photosynthesis जनी इसका मतलब यह है आप उन wavelengths of light की absorption जो है वो find out कर सकते हैं जो photosynthesis में हिस्सा लेती हैं और इसी तरह से इस technique को आप use कर सकते हैं to determine the very minute quantity of substance जनी DNA in a sample आपके पास एक sample है और उस sample के अंदर आप DNA की amount find out करना चाहरे हैं कि DNA कितना जो है उस sample के अंदर मुझूद है तो उसके लिए भी आप spectrophotometry को use कर सकते हैं और students आपको पता है कि DNA जो है वो ultra wallet rays जो है UV light जो है उसके absorb करता है तो इसका मतलब यह हुआ कि आप DNA को quantify कर सकते हैं इस technique के जरिए जैनी sample के अंदर कितना DNA मुझूद है आप इस technique से find out कर सकते हैं आप देखें students जो spectrophotometer है इसकी अगर आप internal construction जो है वो देखें तो इसमें आपको एक light का source जो है वो नज़र आएगा और यह जो light का source है यह light produce करेगा इसी तरह से light के source के सामने जो है एक कॉलिमेटर है और इस कॉलिमेटर में एक lens है और वो lens जो है जैसे convex lens और कॉल कॉलिमेटर जो है यह जो light है उस light को यह narrow कर देगा यह नज़र आ रहा है आपको कि इसने light को narrow कर दिया दैन उसके बाद आपके पास monochromator है और यह monochromator जो है यह monochromatic light जो है वो produce करेगा यह कोई prism हो सकता है या फिर gritting हो सकता है after that जब यह monochromatic light जो है वो यहां से pass होगी तो यह याद रख लें कि monochromatic light जो है यहां से pass होने के बाद वो split हो जाती है different wavelengths के अंदर then के के जाता है यह जो different wavelengths जो है यहां पे produce हो जाती है तो after that उनको गुजारा जाता है selector में से तो selector एक slit है वो जो selector के बीच में से जैसे ही wavelengths pass होंगी तो सारी की सारी wavelengths वहां से pass नहीं होती कुछ तो यहां पे block हो जाएंगे और सिर्फ particular wavelength जिसकी absorption आप find out करना चाहरे है वो particular wavelength जो है वो यहां से pass हो जाएगी जैसा कि आपको इस diagram में नजर आ रहा है तो वो particular wavelength जैसे ही pass हो जाए तो पास होने के बार आप उसको sample में से गुजारेंगे तो आप देखे स्टुरेंट सेंपल जो है सेंपल को असल में हम एक glass container है जिसको हम कहते हैं क्यूवर्ट उस क्यूवर्ट के अंदर ले लेते हैं और वो जो क्यूवर्ट है उसके अंदर सेंपल मजूद है और यह detector असल में photo cell होते हैं जो के reading अपनी देते हैं digital display के उपर या meter के उपर अपनी reading जो है वो दे देते हैं कि कितनी amount में light जो है वो absorb हो गई अब यह देख सकते हैं अब यहां पे हमने एक graph जो है वो plot किया हुआ है और यह जो graph है उसमें आप अगर देखें x-axis में आप wavelength क को ले लें इसमें chlorophyll A chlorophyll B और इसी तरह से carotenoid और यह तीनो photosynthetic pigments है और यह जो photosynthetic pigments है इन की जो absorption है वो यह graph जो है वो शो कर रहा है और इसमें आप को यह नजर आ रहा है कि chlorophyll A और chlorophyll B जो है 400 nm से 470 nm जो के violet blue region है वहां पे absorption ज्यादा शो करते हैं और इसी तरह से 630 nm से 660 nm के बीच में जो के orange red color का region है और शी तरह से अगर आप carotenoid को देखें तो यह 430 nm से 500 nm के बीच में absorption शो करता है तो यह absorption है जब हमारे पास यह values आती है तो आप graph जो है manually भी बना सकते हैं और इसके इनावा हमारा जो spectro photometer है इसके अंदर भी यह graph automatically बन जाता ह है तो students आज हमने spectro photometry को सीखा है कि spectro photometry क्या technique है next lecture में हम इंशालला एक last technique जो के microscopy के मतलिक है उसको discuss करेंगे आप से next lecture में इंशालला मुलाकात होगी till that time अलाहाफिस